Beauty of living में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे shakarkand ke puye, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए जानते हैं shakarkand ke puye कैसे बनाते हैं।
मैंने ली है दो शकरकंद उबली हुई, सौ ग्राम आटा गेहूं का, पचास ग्राम चीनी पिसी हुई, चार से पाँच इलायची कुटी हुई और दो चम्मच नारियल का बुरादा। सबसे पहले मैंने शकरकंद को कद्दूकस कर लिया है। इससे मुझे आटा गूंथने में काफ़ी आसानी रहेगी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी करीब सौ ग्राम आटा। एक चीज़ याद रखिएगा, आटे की मात्रा कम रखनी है वरना पुए सॉफ्ट नहीं बनेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूंगी पिसी हुई चीनी, नारियल का बुरादा और इलायची और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हमें इसे बिना पानी डाले गूंथना है, इसमें पानी की मात्रा का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। ये देखिए, इस तरीके से करके हमने इसे चिकना कर लिया है और इसे अच्छे से गूंथ लिया है। एक चीज़ याद रखिएगा, आटा गूंथने के बाद इसे ज़्यादा देर रखना नहीं है, हो सके तो जल्दी से पुए इसके बना लें। अब मैंने एक पैन में तेल गरम कर दिया है। अब इस आटे की छोटी-छोटी लोई काट लें और इसे हल्का सा परथन लगा के बेल लें, जिससे कि ये चिपकेंगे भी नहीं और इजीली बन भी जाएंगे। ये देखिए, मैंने इसे इस तरीके से बेला है। अब इसका शेप हमें गोल देने के लिए मैंने इसे कटोरी से काट लिया है। इससे ये बिल्कुल गोल आकार की हो गई है और ये देखने में भी अच्छे लगेंगे। अब इस तरीके से करके मैं सारे पुओं को बेल लूँगी। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा तरीका है गोल आकार देने का। ये देखिए, मैंने सारे पुए बेल लिए हैं। अब तेल गरम हो चुका है और अब मैं इसमें सारे पुए एक एक करके डाल दूंगी। एक बार में मतलब चार पुए, क्योंकि मेरा पैन बड़ा है। इस तरीके से, और इसे धीरे धीरे से चलाऊंगी। एक तरफ पक जाने के बाद मैं इसे आराम से पलटूंगी। ये देखिए, पुए फूल भी रहे हैं, क्योंकि इनका शेप गोल है तो ये इजीली फूलेंगे भी। अब मैं इसे इस तरह से पलटती रहूंगी और इसे लाइट ब्राउन होने तक पकाऊंगी। अब मैं इन्हें टिश्यू पेपर में निकाल लूँगी। इनको ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं करना है, वरना इनका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। ये देखिए दोस्तों, हमारे पुए बनके तैयार हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.